दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, super shams फैक्ट्री लैब में खुश आमदीद। दोस्तों आज हमारा मौजू ने मौजू है, सब्जेक्ट है, उन्वान है कि washing powder में झाग के कौन से दुश्मन हैं, झाग की कमी में कौन से केमिकल हैं वो झाग में कमी महसूस करते हैं, उसमें रुकावट बनते हैं। सबसे पहले टीएसपी वज़नदार है, जो सत्तर परसेंट डालते हैं या पंद्रह परसेंट, उनको मेरी रिक्वेस्ट है टीएसपी ज़्यादा से ज़्यादा पाँच परसेंट डालो, ये झाग में रुकावट बनता है, नंबर वन। नंबर टू, साल्ट जो है झाग में नुकसानदेह है, नुकसानदेह। फिर बता रहा हूँ, नमक अगर हम washing powder में पचास परसेंट या चालीस परसेंट या साठ परसेंट डाल रहे हैं, वो रुकावट बनता है। तो सबसे पहले आप पूरा washing powder बना लें इत्मीनान से, हर चीज़ डाल के जब कंप्लीट हो जाए आपका प्रोसेस, उसके बाद जो आप पचास किलो या तीस किलो या चालीस किलो नमक वो डाल दें। इससे क्या होगा, जो जनाब आली बॉन्ड्स हैं, जो केमिकल है, जो केमिकल का रिएक्शन है, वो अपने अपने बॉन्ड्स बना लेंगे, अपने अपनी जगह पे आ जाएंगे और साल्ट फिर उनके साथ नथी हो जाएगा। ठीक। तीसरी बात, तीसरी बात यह है कि जहाँ खारा पानी है, जिस पानी में कैल्शियम है, जिस पानी में मैग्नीशियम है, वहाँ ये बड़ा परेशान करता है झाग में, झाग को तबाह करता है, कपड़े साफ नहीं होते। वहाँ हम एस टी पी पी इस्तेमाल करते हैं। मैं गोल्डन ब्रांड में एस टी पी पी इस्तेमाल करता हूँ और बेहतरीन रिजल्ट है, बेहतरीन। ये नहीं कहता कि रिजल्ट नहीं, नहीं, बेहतरीन रिजल्ट है। ये एस टी पी पी तीन परसेंट। मजबूरी ये होती है कभी कभी महंगाई बढ़ गई है तो स्पेशल ब्रांड में मैं कभी इन इलाकों के लिए जो माल जाता है, जहाँ हम बैठे हैं Sukkur, घोटकी, खैरपुर, नवाब शाह, तो यहाँ खारे पानी का मसला नहीं। जो माल बाहर जाएगा, सिबी जाएगा, दादू जाएगा, उमरकोट जाएगा, वहाँ एस टी पी पी डालना मस्ट है, क्योंकि वहाँ खारा पानी है। खारे पानी में जनाब आली कपड़े साफ नहीं होते, झाग नहीं बनती। एस टी पी पी तीन परसेंट मस्ट है। भले बाद में आप ना सोडियम कार्बोनेट ही कम कर दें, मगर एस टी पी पी डालना मस्ट। इसका ग्रुप है पाँच परसेंट टी एस पी, तीन परसेंट एस टी पी पी। ये झाग के दुश्मन, उनको कंट्रोल करने के लिए ये दो टी एस पी और एस टी पी पी का एक ग्रुप बना हुआ है। ये मैंने फिक्स किया हुआ है दो साल से, दो सालों से, और बेहतरीन रिजल्ट देती है।
hard water झाग का दुश्मन है। टीएसपी सत्रह परसेंट डालोगे तो वजन ये झाग का दुश्मन बनेगी। तो टीएसपी डालना भी ज़रूरी है क्योंकि दाग धब्बे ग्रीस ऑयल वो मिटाती है, तो उसको पाँच परसेंट यानी पाँच किलो तक महदूद रखें। नमक झाग का दुश्मन है, सच्ची बात है, क्योंकि मुझे मुझे washing powder सेल करना है ना मशीनरी सेल करनी है। मुझे इसमें कहा था कि नमक डाल के दो दस परसेंट, तो हम आपको बीस लाख ऑर्डर देते हैं। एक डेढ़ साल हुआ है पहले मैंने मैं फैक्ट्री बंद कर दी, मतलब नहीं भाई अपने ब्रांड को तबाह नहीं करूँगा, ये गुडविल है, ये एजाज़ है। तो ठीक है, अगर हम नमक डाल रहे हैं तो पहले washing powder मुकम्मल ये तैयार कर लें। ये सोडियम कार्बोनेट से लेके आखिर ऑक्सालिक एसिड तक खुशबू भी डाल दी आपने, ये बेहतरीन डाल दी, ए वन। पाँच मिनट या दस मिनट वक्फा करें, दो घंटा वक्फा नहीं करना। दो घंटा वक्फा करेंगे तो ये सारे बॉन्ड अपने अपने बॉन्ड्स बना लेंगे, हर मालिकुल अपना अपना ग्रुप बना लेगा, हर जनाब अली एटम अपने अपने जगह हासिल कर लेगा। दो चार घंटे के बाद कोई केमिकल इसमें नहीं जा सकेगा, कोई केमिकल जा नहीं सकेगा। हाँ, जो ये जा चुका है चार पाँच घंटा या फिर ये प्रोसेस चलता है, जगह एक दूसरे को जगह देते, एक दूसरे के, के लिए मददगार होते हैं, एक दूसरे को ऐसे नहीं जैसे हम इश्क में ना एक दूसरे को मार देते हैं, नहीं नहीं, ये एक इसने उसने का कब्जा किया, दूसरे ने दूसरे इलेक्ट्रॉन पे कब्जा किया, ये शेल होते हैं, शेल बनते जाते हैं, कुदरत की तरफ से एक एजाज़ है। एटम को इन इनस्टेबल क्या है, अनस्टेबल क्या है, जिन मालिक्यूल्स को हाइड्रोजन को एक एटम कम है, एक इलेक्ट्रॉन कम है, एक इलेक्ट्रॉन कम है, वो दूसरे से शेयर करेगा। कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन कम है, वो हाइड्रोजन को कहेगा मेरे पास आ जाओ, ऑक्सीजन को कहेगा मेरे पास आ जाओ। ठीक है जरा, अभी क्या रह गया, एक छोटी सी चीज़ रह गई, काफ़ी दिन हो गए, ये इसका ना पैकेट का चेहरा भी ख़राब हो गया, इसको खोलते और दिखाता हूँ स्पेशल ब्रांड क्या रिजल्ट। तकरीबन सात आठ महीने पहले हमने ये तैयार किया था बाहर। इसको काटते हैं, देखते हैं, फिर उसकी भी वॉच करते हैं, स्टडी करते हैं कि ये जो रेसिपी है, ठीक है, इसका भी रिजल्ट क्या है। ज़रूरी नहीं मैं सिर्फ हार्ड वाटर पे जरा लेक्चर दे रहा हूँ तो ये चीज़ ही नहीं बताऊँ। दो मिनट आप वेट करें। हाँ जनाब, super shams फैक्ट्री लैब में अभी हम ये पैकेट तकरीबन सात आठ महीने हो गए, ये पैक किया था, ये मैनुअल पैकिंग है। ये देखो कितनी प्यारी पैकिंग है। यकीन करो जो मशीनें लेते हैं वो बेवकूफ़ी करते हैं। हाथ से मैनुअल पंद्रह सोलह हज़ार का मैनुअल पैकिंग यूनिट आता है, हाथ से हम पैक करते हैं, बेहतरीन पैकिंग। सात महीने सात महीने पहले इसकी लुक देखो, इसकी चमक देखो, ठीक है। अब इसको फिर यहाँ फेंकते हैं। ये देखो, ये ये आप मिलावट नहीं करोगे ना, चीज़ अच्छी बनाओगे ना, पाँच साल के बाद भी ऐसा ही निकलेगा। ये एजाज़ है, खुशबू है, यकीन करो इतनी खुशबू है, पाउडर वाली खुशबू बनाता हूँ मैं, वो कभी मैं सिखाऊंगा आप दोस्तों को, पूरा कमरा जैसे खुशबू हो गया। ये ये एजाज़ होता है, बेहतरीन चीज़ बनाओ, सेल हो या ना हो एक वो अलग चैप्टर है। आखिरी देखो, ठीक है ना, ये चीज़ है, ये मयार है, बेहतरीन केमिकल, बेहतरीन पैदावार आपके सामने। देखें ये मैनुअल जो हमारा है मशीन है, उससे ये पैक करते हैं, कितना मजबूत है। देखिए खुदारा जाली मशीनों से बचो, हाथ से बनाओ। मशीन लेनी है बेहतरीन मशीन लो। hard water का प्रॉब्लम आ रहा है, झाग का मतलब और प्रॉब्लम आ रहा है, तो एच टी पी पी मस्ट डालना। छोटी सी काविशों के साथ हमेशा super shams की ये ख्वाहिश होती है तो कोई बच्चा रोज़गार से लग जाए, कोई किसी बच्चे को हम नींद से उठाएं, कहें यार उठो काम करो। आपको जना रोड पे पत्थर कूटने तो आएंगे नहीं, ये सीख लो, हो सकता है आप रोज़गार में, कारोबार में, as a salesman, as a distributor कामयाब जाएं। हमारी ख्वाहिशें, हमारी उम्मीदें आप आपसे वाबस्ता हैं। आप उठें, आप अपने घर का एक ना बहुत बड़े एजाज़ हैं, फ़र्द हैं, मेहनत करें, सीखें ताकि आप कमाने के काबिल हो जाएं। Super shams फैक्ट्री लैब से खुदा हाफिज़।